Hello friends, knowledge centre for you में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग आईपीएल 2020 की आठ टीमें और उनके मालिकों के बारे में पढ़ेंगे। हमने पिछले एग्जामों में देखा कि आईपीएल संबंधी कई बार क्वेश्चन पूछे जा रहे थे और खासकर आईपीएल की आठ टीमें और उनके मालिकों के बारे में पूछा जा रहा था। तो इस वीडियो में हम लोग आईपीएल की आठ टीमें और उनके मालिकों को क्वेश्चन आंसर के थ्रू पढ़ने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। बेल आइकन दबाने से आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तो अभी क्वेश्चन आंसर लेने से पहले मैं आपको 2020 के आईपीएल संबंधी कुछ शॉर्ट सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जैसे कि 2020 आईपीएल का आयोजन यह 29 मार्च से होना था, परंतु कोरोना के चलते इन्हें खिलाना संभव नहीं हुआ। तो अभी इन्हें 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच खिलाया जा रहा है। और आईपीएल इतिहास में ऐसा तीसरी बार हो रहा है कि आईपीएल टूर्नामेंट्स को भारत के बाहर खिलाया जा रहा है। दो बार पहले लोकसभा चुनाव की वजह से इन्हें भारत के बाहर खिलाया गया था, जैसे कि 2009 में इन्हें साउथ अफ्रीका में खिलाया गया था और 2014 में यूएई में खिलाया गया था। और अब तीसरी बार कोरोना के चलते इन्हें फिर से यूएई देश में खिलाया जा रहा है। और यूएई में जो आईपीएल शुरू है तो उसमें आठ टीमें हिस्सा ले रही है। तो अभी हम लोग क्वेश्चन आंसर के थ्रू आठ टीमों के मालिकों के बारे में जानते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेन्नई सुपर किंग्स के मालिक कौन है? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। एन श्रीनिवासन ये चेन्नई सुपर किंग्स के मालिक है। एन श्रीनिवासन ये बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष थे और इंडिया सीमेंट्स इस कंपनी के ये मालिक है। तो याद रखिए चेन्नई सुपर किंग्स के मालिक है एन श्रीनिवासन। अगला प्रश्न देखिए, आईपीएल 2020 में राजस्थान रॉयल्स इस टीम के मालिक कौन है? तो राजस्थान रॉयल्स टीम के बारे में पूछा गया है। राजस्थान रॉयल्स इस टीम के मालिक है मनोज बदले। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। और मनोज बदले ये एक बिजनेसमैन है और ब्रिटिश एशियन ट्रस्ट ये कंपनी है तो इसके ये चेयरमैन है और मनोज बदले ये इंग्लैंड में रहते। अगला प्रश्न देखिए, दिल्ली कैपिटल्स के मालिक कौन है? तो दिल्ली कैपिटल्स के मालिक है गांधी मल्लिकार्जुन। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। और गांधी मल्लिकार्जुन ये जीएमआर स्पोर्ट्स के मालिक है। अगला प्रश्न देखिए, कोलकाता नाइट राइडर्स के मालिक कौन है? जैसे कि आप सभी को पता है कोलकाता नाइट राइडर्स के मालिक है शाहरुख खान, पर यहाँ पे ऑप्शन में आपको शाहरुख खान नहीं दिया गया, तो आपका राइट आंसर होगा जय मेहता। कोलकाता नाइट राइडर्स के सह मालिक का नाम है जय मेहता और जय मेहता ये मेहता ग्रुप के चेयरमैन है और जूही चावला के ये पति है। तो आप लोग याद रखिए, अगर शाहरुख खान का नाम नहीं दिया रहेगा तो आपको जय मेहता पे राइट आंसर करना होगा। अगला प्रश्न देखिए, मुंबई इंडियंस इस टीम के मालिक कौन है?
तो मुंबई इंडियंस इस टीम के मालिक है भारत के सबसे अमीर व्यक्ति, रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक मुकेश अंबानी, इनकी पत्नी नीता अंबानी। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा, नीता अंबानी ये मुंबई इंडियंस की मालकिन है। और नीता अंबानी से दोस्तों आप लोग याद रखिए, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी में भारत की एकमात्र सदस्य है नीता अंबानी। अगला प्रश्न देखिए, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के मालिक कौन है? 2008 में जब रॉयल चैलेंजर्स टीम को खरीदा गया था उस समय इसके मालिक थे विजय माल्या, परंतु विजय माल्या के देश छोड़ जाने के बाद अब इसके मालिक है महेंद्र कुमार। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, महेंद्र कुमार ये यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड के मालिक है। अगला प्रश्न देखिए, किंग्स इलेवन पंजाब के मालिक कौन है? किंग्स इलेवन पंजाब का नाम आया है तो आप सभी को पता है कि प्रीति जिंटा इस टीम की मालकिन है, परंतु ऑप्शन में यहाँ पे प्रीति जिंटा का नाम नहीं है। किंग्स इलेवन पंजाब इस टीम के चार मालिक हैं, जैसे कि प्रीति जिंटा, वाडिया ग्रुप के नेस वाडिया और डाबर ग्रुप के मोहित बर्मन और एपीजे सुरेंद्र ग्रुप के चेयरमैन करण पॉल। तो यहाँ पे ऑप्शन में करण पॉल का नाम दिया गया है, तो ऑप्शन भी आपका राइट आंसर होगा। किंग्स इलेवन पंजाब इस टीम के मालिक है करण पॉल। अगला प्रश्न देखिए, सनराइजर्स हैदराबाद इस टीम के मालिक कौन है? देखिए सनराइजर्स हैदराबाद इस टीम के मालिक है साउथ इंडिया के सबसे बड़े टीवी नेटवर्क सन नेटवर्क के मालिक कलानिधि मारन। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से यह किंग्स इलेवन के सह मालिक है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, डाबर ग्रुप के मोहित बर्मन ये किंग्स इलेवन पंजाब के सह मालिक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से यह दिल्ली कैपिटल्स के सह मालिक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, दिल्ली कैपिटल्स के मालिक का नाम है गांधी मल्लिकार्जुन। गांधी मल्लिकार्जुन यह जे एम आर स्पोर्ट्स के मालिक है और इनके सह मालिक है जे एस डब्ल्यू ग्रुप के चेयरमैन सज्जन जिंदल। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, सज्जन जिंदल ये दिल्ली कैपिटल्स के सह मालिक है। तो दोस्तों ये था हमारे वीडियो का आज का आखिरी क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने आईपीएल की आठ टीमें और उनके मालिकों के बारे में पढ़ा। तो आशा करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। तो मिलते हैं इसी तरीके के नए वीडियो में।